Hello doston, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट में अब भी इस बात का कन्फ्यूजन काफ़ी है कि क्या Caste Certificate किस किस को यहाँ पर अपलोड करना है और कितनी तारीख तक का करना है, और डोमिसाइल वो भी कितनी तारीख तक का और किस किस कैटेगरी के स्टूडेंट को यहाँ पर करना है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के सारे कन्फ्यूजन्स जो हैं वो मैं दूर करने की कोशिश करूंगा। बाकी लास्ट में आप लोगों से कुछ और भी बातें करूंगा। पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर Uttar Pradesh national health mission की तरफ से जो नोटिस आया है उसके बारे में मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ एक बार। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सत्रह हज़ार कुछ कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है, ठीक है। उसके अंडर ही यहाँ पर ये नोटिस निकाला गया है लैब टेक्नीशियन फार्मासिस्ट के लिए। और यहाँ पर जो पढ़ने वाली जो चीज़ है वो मैं आपको सीधे दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि कैंडिडेट बिलोंग्स टू ओबीसी और एनसीएल, मतलब नॉन क्रीमी लेयर, ठीक है, and EWS category and claim benefit of the same. इन लोगों का कहने का मतलब ये है कि ऐसे लोग जो कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर वो अपना जो बेनिफिट है इसमें जो मिल रहा है, मतलब इस वैकेंसी में उनको क्लेम करना चाहते हैं, तो उनको अपना जो ओबीसी मतलब कि नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट और ईडब्ल्यूएस वालों का जो Caste Certificate है वो वहाँ पर उनको प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट में, यानी कि जिस फॉर्मेट में मांगा गया है उस फॉर्मेट में उनको यहाँ पर अपलोड कर देना है, ठीक है, जो कि आपका पता है आपको जो अप्रूव्ड होता है आपकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा, ठीक है। इन तीन लाइनों का मतलब ये हो गया। तो दोस्तों, इसमें एक लाइन और बोली गई है कि नॉट ओल्डर देन एक चार दो हज़ार बाईस। इनका साफ साफ कहने का मतलब है कि जो ओबीसी, ठीक है, जो ओबीसी और जो ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर जो अपना जो Caste Certificate अपलोड करना है वो उनका एक चार दो हज़ार बाईस से पहले का नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर जो लास्ट की दो लाइनें हैं उनका सीधा सा मतलब ये है कि आप फॉर्म अगर अप्लाई करते हैं, अगर आपने फॉर्म अप्लाई करते वक्त कोई और मतलब यहाँ पर Caste Certificate किसी और डेट का लगाया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर आपने किसी अलग डेट का Caste Certificate लगाया है तो आपका जो फॉर्म है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा एक तरीके से। ये इनका कहने का मतलब है। अगर आपके पास Caste Certificate जो है वो अगर आपके पास एक चार दो हज़ार बाईस के बाद का है, अगर नहीं है तो बनवा लीजिए और वही आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर दिखाना है। यहाँ पर अलग-अलग डेट के यहाँ पर Caste Certificate यहाँ पर नहीं चल पाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि ये स्पेशली जो नोटिस है वो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए है। तो यहाँ पर ना तो ये एससी के लिए है ना तो एसटी के लिए है, तो उनको बेफिक्र हो जाना है क्योंकि उनके लिए यहाँ पर कितना भी पुराना उनका Caste Certificate हो वो यहाँ पर चल जाएगा, ठीक है। नोटिस के हिसाब से मैं दोस्तों आपको बता रहा हूँ कि नोटिस में ऐसा कुछ भी यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है कि एस टी एस टी वालों के लिए क्या सीन रहने वाला है। और रही बात दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि Domicile Certificate की, Domicile Certificate की, तो दोस्तों यहाँ पर उसको नोटिस में किसी भी तरीके को कोई मेंशन नहीं किया गया है कि वो कितना पुराना होना चाहिए या कितना नया होना चाहिए। डोमिसाइल अगर दोस्तों आपका पुराना है तब भी वो यहाँ पर चल जाएगा, लेकिन जो यहाँ पर मेंशन जो चीज़ें करी गई हैं Caste Certificate के रिलेटेड वो सिर्फ ईडब्ल्यूएस और यहाँ पर ओबीसी वालों के लिए किया गया है। बाकी दोस्तों नोटिस आप भी अच्छे से पढ़ सकते हैं और अगर आपको कुछ ऐसा दिखता है जिसमें एससी और एसटी के लिए भी कोई बात करी गई हो कि उनका इतने से पुराना नहीं होना चाहिए, तो दोस्तों आप मेरे को यहाँ पर ज़रूर मेरे को बताएं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपकी सारी कन्फ्यूजन्स यहाँ पर दूर हो गई होंगी। अगर फिर भी रह गई हैं तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, आपको वहाँ पर उसका रिप्लाई दे दिया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।